अरे ओ भैया, समझ लीजिए कि Jolly LLB पार्ट थ्री का आधा काम तो भाई साहब हो गया है। हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका, स्वागत है आपका अक्षय कुमार की much anticipated movie Jolly LLB part three के एक और ज़बरदस्त से एपिसोड में। बेसिकली गाइस, देखा जाता है कि जिस मूवी का नाता कंट्रोवर्सी से रहता है उस मूवी का काफ़ी अच्छा प्रमोशन हो जाता है। नेशनल न्यूज़ में उस मूवीज़ की बातें चलती हैं और कहीं ना कहीं लोगों को पता लगने लगता है किस टाइप की एक मूवी आ रही है। वैसे कि गाइस, आपको पता होगा कि पद्मा वक्त के वक्त क्या क्या नहीं हुआ, इवन पठान की तो क्या ही कहें। तो गाइस, यहाँ पे Jolly LLB पार्ट थ्री भी आप लोग कह सकते हो कि विवादों में घुसती जा रही है, विवादों में पड़ गई है। इवन यहाँ पे इसकी शूटिंग तक रुकवा दी गई है। आखिर क्या बात हो गई Jolly LLB पार्ट थ्री में, ऐसा क्या इन लोगों ने गाइस दिखाने की कोशिश की है, या फिर यहाँ पे जो इसका विरोध कर रहे हैं वो हवा में तीर मार रहे हैं। <laughs> कर लेंगे बात भाई साहब, तो लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही और अपडेट अपडेट मिलते रहे। वहीं गाइस, इसी वीडियो में दोस्तों, इसी वीडियो में हम लोग अक्षय कुमार की एक और मूवी का आपको अपडेट देंगे, तो जुड़े रहें। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. जैसे कि गाइज आप लोगों को पता ही होगा कि अभी कुछ दिन पहले ही एक बड़ा अनाउंसमेंट हुआ था Jolly LLB पार्ट थ्री का, और जिसको देखने के बाद लोगों ने कहा कि इम्प्रेसिव, क्योंकि गाइज देखो Jolly LLB पार्ट वन के अरशद वारसी और Jolly LLB पार्ट टू के अक्षय कुमार इस मूवी में आपको एक साथ देखने को मिलेंगे। और कहीं ना कहीं उस वीडियो से ही काफ़ी चीज़ हमें गाइज समझ में आ गई थी। काफ़ी इंटरेस्टिंग दोस्तों ये पार्ट थ्री होता हुआ दिखाई देगा। लेकिन वो चीज़ जितना हमें गाइज अच्छा लगा, इंटरेस्टिंग लगा, लेकिन यहाँ पे कुछ लोग हैं जो कि इस मूवी के ऊपर सवाल या निशान खड़े कर रहे हैं। इवन इसको लेके वो कोर्ट तक चले गए। अगर गाइज हम लोग यहाँ पे रिपोर्ट्स की माने तो यहाँ पे चंद्रभार सिंह राठौर, जो कि गाइज अजमेर जिला बार एसोसिएशन के अध्यक्ष हैं, उनकी तरफ से दोस्तों ये कंप्लेंट कराई गई है। और उनका कहना है, अगर गाइज हम लोग उनकी ही जवानी आपको बताएं तो उनका कहना है कि Jolly LLB के पहले और दूसरे भाग को ध्यान में रखकर उन्होंने कंप्लेंट की है। और ऐसा लगता है कि फिल्म निर्माता, निर्देशक, अभिनेता देश के संविधान की, न्यायपालिका की गरिमा और प्रतिष्ठा का बिल्कुल भी सम्मान नहीं करते। यानी कि गाइस यहाँ पे साफ सीधा तौर पे ये कहना है कि उन्होंने स्टोरी नहीं सुनी, ना उनको पता है कि इस बार की स्टोरी कैसी होगी। पार्ट वन पार्ट टू में जैसे वकीलों की जज, जैसे कि गाइस आपको पता है सौरभ शुक्ला कैसे गाइस उनके मीम्स मीम्स चल रहे हैं, तो मजाक बना के रखा गया है। मैं नहीं कह रहा, ये लोग कह रहे हैं। तो इसी के वजह से गाइस इन लोगों ने इसकी शूटिंग के ऊपर रोक, इवन मूवी को बैन करने की भी दोस्तों बात कर दी गई है, कर दी है। तो देखते हैं कि दोस्तों आगे क्या होता है। अभी ये मामला कोर्ट पे है, लेकिन मुझे लगता है कि भाई होगा कुछ नहीं, होगा कुछ नहीं, इस मूवी का प्रमोशन ही हो जाएगा भाई साहब। जहाँ गाइस यहाँ पे अक्षय कुमार की मूवीज़ कंट्रोवर्सी में बहुत कम ही फंस रही हैं दोस्तों आजकल। थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत राम सेतु और ओएमजी पार्ट टू में दोस्तों कंट्रोवर्सी हुई थी। राम सेतु तो साफ निकल गई, ओएमजी पार्ट टू में वो जो गाइज आपने देखा कि आ, वो पोर्नोग्राफिकल जो गाइज टॉपिक था उसके ऊपर कई सवाल निशान खड़े किए गए, तो वो मूवी चली।
चल गई भाई ओ एम जी पार्ट टू। तो गाइस यहाँ पे भी काफ़ी अच्छा खासा लग रहा है कि भाई यहाँ कंट्रोवर्सी हो रही है। अब ये लोग खुद कर रहे हैं या फिर मेकर्स ने करवाया, क्योंकि गाइस देखो अक्षय कुमार की मूवीज़ हाइप नहीं ले पा रही थी, लेकिन इस मूवी का अनाउंसमेंट से ही हाइप है। इवन अरशद वारसी भी आ गए। बताया जा रहा है कि यहाँ पे हुमा कुरैशी जो कि पुष्पा पांडे का किरदार निभाया था पार्ट टू में, वो भी इस मूवी का अहम हिस्सा होने वाली है। तो भाई ये जो मूवी है गाइस अपने आप में मुझे लग रहा है कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा हाइप लिए हुए। बताया जा रहा है कि गाइस ये जो मूवी है 2025 के स्टार्टिंग के मंथ में ही रिलीज़ हो जाएगी, यानी कि यहाँ पे काफ़ी तेज़ी से इसकी शूटिंग चल रही है। चार महीने लगातार गाइस इसकी शूटिंग चलने की प्लानिंग थी, लेकिन यहाँ पे अब कुछ ग्रहण लग गए हैं। आपको क्या लगता है इससे क्या कोई घंटा फ़र्क पड़ेगा या फिर गाइस यहाँ पे आ, इस मूवी को इस मूवी की शूटिंग को रोक दिया जाएगा और फिर कहीं जाके ये मूवी शायद 2025 के एंड में रिलीज़ होगी? बताओ आपका क्या कहना है। तो गाइस यहाँ पे Jolly LLB पार्ट थ्री का ये कुछ बड़ा अपडेट सामने आया है। अक्षय कुमार के फैंस कम से कम इसी बात में खुश हैं कि भाई मूवी नेशनल न्यूज़ चैनल में इस मूवी के बारे में बातें हो रही है और सबसे बड़ी बात तो यही है। देखो भाई जितनी भी इतनी बड़ी बड़ी गाइस मूवी के ऊपर कॉन्ट्रोवर्सी हुई है, कोई भी मूवी बैन नहीं हुई है, रुकी नहीं है, सब कुछ ना कुछ कटवट के साथ रिलीज हो, हो जाती है, तो टेंशन की कोई बात नहीं है। खैर गाइस इसके अलावा अगर हम लोग गाइस आपको कुछ और अपडेट्स बताएं तो गाइस तो यहाँ पे अक्षय कुमार की ही मूवीज़ के कई गाइस अपडेट इंटरनेट में घूम रहे हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे हम लोग उनकी अभी इस साल की पहली मूवी की ही बात करते हैं। तो भाई बड़े मियाँ छोटे मियाँ अनफॉर्चुनेटली गाइस फ्लॉप हो गई है। फ्लॉप भी कहना गलत होगा, डिजास्टर हो गई है। मूवी ने लाइफ टाइम में कुछ पैंसठ करोड़ के नीचे ही दोस्तों दम तोड़ दिया, आप लोग कह सकते हो, जो कि पृथ्वीराज और राम सेतु से भी कम है। मूवी का बजट भाई पूरे 300 करोड़, इवन कुछ वेबसाइट तो साढ़े तीन सौ करोड़ का भी दावा कर रहे हैं। तो गाइज़ इस मूवी को डिजास्टर का वर्डिक्ट फाइनल दोस्तों मिल गया है। अब इस मूवी के ओटीटी में आने की प्लानिंग है। अब ये मूवी नेटफ्लिक्स में दोस्तों आपको रिलीज़ होती हुई दिखाई देगी, लेकिन कुछ लोग ये समझ रहे हैं कि मूवी फ्लॉप हो गई है तो बहुत जल्दी आ जाएगी। एक इंटरनेट में डेट घूम रहा है जी गाइस, एक इंटरनेट में डेट घूम रहा है कि इस डेट में मूवी रिलीज़ हो जाएगी, जो कि है 10 मई। 10 मई अभी आज क्या है जो भी है, अभी गाइस परसों ही इस मूवी को रिलीज़ कर दिया जाएगा, जो कि गाइस सबसे फेक न्यूज़ है। जी गाइस ये आ ही नहीं सकता। इस मूवी को नेटफ्लिक्स में दोस्तों रिलीज़ किया जाएगा और मोस्ट प्रोबेबली दोस्तों चांस है कि ये मूवी इस तारीख को नहीं बल्कि अपने तय ही समय पे दो ही महीने के बाद दोस्तों आएगी। एक और रिपोर्ट्स का कहना है कि सात तारीख यानी कि ठीक एक महीने बाद सात जून को इस मूवी को नेटफ्लिक्स में रिलीज़ किया जाएगा। देखो भाई मूवी हो हिट या फ्लॉप, एक कानून लगा है जिसमें दो महीने बाद ही मूवी आएगी ओटीटी प्लेटफॉर्म में। तो गाइज़ ये कुछ अपडेट्स थे जो आप तक पहुंचाने थे। बताओ क्या है कहना, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।